Dear students, आज से हम नया टॉपिक शुरू करेंगे व्युत्क्रमण या आव्यूह इनवर्टिबल मैट्रिसेस। इसे समझने के लिए पहले मैं आपको याद दिलाऊँगा, जैसे गुणा में तुमने व्युत्क्रम पढ़ा होगा, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक संख्या ले लेते हैं दो, दो का व्युत्क्रम क्या होता है? दो का व्युत्क्रम होता है एक बटा दो। क्यों? क्योंकि जब दो की गुणा एक बटा दो से की जाती है तो इसका गुणनफल एक आता है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, तीन, तीन का व्युत्क्रम एक बटा तीन होता है क्योंकि इन दोनों का गुणनफल भी एक होता है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं लास्ट, दो बटा तीन, दो बटा तीन का व्युत्क्रम होता है तीन बटा दो। क्यों? क्योंकि इन दोनों का जो गुणनफल होता है वह भी एक होता है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से आव्यूह में भी व्युत्क्रम होता है। अगर ए कोई स्क्वायर Matrix है, ठीक है, और एक अन्य स्क्वायर Matrix बी का अस्तित्व इस प्रकार से है कि A B is equal to B A equal to I, identity matrix. तो यहाँ पे आई, जैसे अभी एग्जाम्पल गुणा वाले एग्जाम्पल में बताया था कि वहाँ पे गुणनफल क्या आना चाहिए, एक, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे गुणनफल आई आना चाहिए, आइडेंटिटी Matrix. और आइडेंटिटी Matrix याद होना चाहिए तुम्हें। आइडेंटिटी Matrix में जो विकर्ण के आव्यूह, विकर्ण के एलिमेंट्स होते हैं, डायगोनल के एलिमेंट्स, वो एक होते हैं और बाकी जो एलिमेंट्स होते हैं वो जीरो होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे दो गुणा दो कोटि का स्क्वायर Matrix है तो आइडेंटिटी Matrix होगा पहली रो में वन जीरो और दूसरी रो में जीरो वन, ठीक है। हाँ, तो अगर ए स्क्वायर Matrix है और एक अन्य स्क्वायर Matrix बी का अस्तित्व इस प्रकार से है कि A B is equal to B A equal to I, तो बी को ए का व्युत्क्रमावयवी कहते हैं और इसे ए इनवर्स से निरूपित करते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है कि अगर A B equal to I है और B A equal to I नहीं है तो बी ए का इनवर्स नहीं होगा, ठीक है। ये तभी इनवर्स होगा अगर ऑर्डर चेंज करने पर भी प्रोडक्ट सेम रहे, प्रोडक्ट आई आए, ठीक है। Means A B is equal to B A is equal to I, ठीक है। दोबारा से बोलता हूँ, अगर ए कोई स्क्वायर Matrix है और एक अन्य स्क्वायर Matrix बी का अस्तित्व इस प्रकार से है कि ए और बी का product A B equal to B A, ठीक है, ऑर्डर चेंज करने पर भी वही सेम होना चाहिए, equal to I, identity matrix, then B is said to be inverse of A and it is represented by A inverse.
नेक्स्ट एक्सरसाइज 3.4 जो हमने स्टार्ट करने जा रहे हैं, वह बेस्ड है प्रारंभिक संक्रिया प्रारंभिक रूपांतरण भी कहते हैं इसे, द्वारा दिए गए आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करना, ठीक है? तो नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम जो Matrix हमें गिवन होगा उसका इन्वर्स निकालेंगे प्रारंभिक रूपांतरण या प्रारंभिक संक्रिया द्वारा, ठीक है? इंग्लिश में इसे कहते हैं Elementary ऑपरेशन और ट्रांसफॉर्मेशन। ऑपरेशन समझते हो ना, जैसे संख्याओं के लिए होता है, दो संख्याओं के बीच में गुणा, मल्टीप्लाई, जोड़ना, घटाना, भाग, ठीक है, जैसे उस केस में ऑपरेशन होता है उसी प्रकार से यहाँ पे ऑपरेशन। तो ये ऑपरेशन टोटल होते हैं छह प्रकार के, तीन रो ऑपरेशन होते हैं और तीन कॉलम ऑपरेशन होते हैं, ठीक है, तीन पंक्तियों पर और तीन स्तंभों पर होती हैं। तो जो पहला ऑपरेशन है वह है कि कोई से दो पंक्तियाँ और दो कॉलम का परस्पर विनिमय करना, ठीक है, कोई से दो रो कोई से दो कॉलम का आपस में इंटरचेंज किया जा सक कर, करना, ठीक है। तो अगर आईवी पंक्ति को जेवी पंक्ति के साथ इंटरचेंज किया जाता है तो इसको रिप्रेजेंट किया जाता है इस प्रकार से, ith row is interchanged with jth row, ठीक है। इसी प्रकार से आईवी कॉलम को जेवी कॉलम के साथ इंटरचेंज किया जाता है तो उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, ith column is interchanged with jth column, ठीक है। इसमें एक एग्जांपल देख लेते हैं। Matrix ए हमें गिवन है, ठीक है, और इसमें ऑपरेशन अप्लाई किया गया है R one is interchanged with R two, means पहली पंक्ति और दूसरे कॉलम को आपस में इंटरचेंज करना है। It means पहली पंक्ति के एलिमेंट्स आ जाएंगे दूसरे कॉलम, दूसरी दूसरी रो में, और दूसरी पंक्ति के एलिमेंट आ जाएंगे पहली पंक्ति में, ठीक है। फिर हमें ये वाला Matrix मिल जाएगा। नेक्स्ट ऑपरेशन है सेकंड ऑपरेशन, किसी एक पंक्ति या एक कॉलम के सभी एलिमेंट्स को किसी शून्येतर संख्या से गुणा करना, ठीक है, किसी एक रो या एक कॉलम के सभी एलिमेंट्स को शून्येतर मतलब शून्य को छोड़ के बाकी किसी भी रियल नंबर से गुणा करना, ठीक है। इसे रिप्रेजेंट इस तरीके से किया जाएगा। इसका मतलब है ith row changes to K R I, means R one में चेंज कर रहा है कि पहली पंक्ति के सभी एलिमेंट्स को के से मल्टीप्लाई, कोई रियल नंबर होगा उससे मल्टीप्लाई करना, ठीक है। ये एग्जांपल देख लेते हैं इसमें। इसमें ये Matrix बी गिवन है और हमें इसमें ऑपरेशन अप्लाई करना है C three changes to one upon seven C three, it means तीसरे कॉलम के सारे एलिमेंट्स में वन अपॉन सेवन की मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है। तो जब तीसरे कॉलम के सभी एलिमेंट्स में वन अपॉन सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें इस तरीके से Matrix मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था दूसरा ऑपरेशन कि किसी एक रो और किसी एक कॉलम के सभी एलिमेंट्स के साथ किसी शून्येतर संख्या से मल्टीप्लाई करना। नेक्स्ट थर्ड ऑपरेशन, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है क्योंकि इस ऑपरेशन का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। वैसे दो पहले दो ऑपरेशन भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है, पर ये ऑपरेशन हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो इस ऑपरेशन के अकॉर्डिंग किसी रो या किसी कॉलम के एलिमेंट्स में किसी दूसरे रो या कॉलम के जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स होंगे उसमें किसी शून्येतर संख्या से गुणा करके जोड़ना, ठीक है। सिंबॉलिक फॉर्म में प्रतीकात्मक रूप में से इस प्रकार से लिखा जाएगा। इसका मतलब है ith row is changes to ith row plus k into jth row, ठीक है। मीन्स आईथ रो में हमें ये चेंज करना है कि आईथ रो में जोड़ना है कोई दूसरा रो जेथ रो में के सभी एलिमेंट्स में के की मल्टीप्लाई करके उसको जोड़ देना है, ठीक है। इस एग्जांपल से समझ लेते हैं। इस एग्जांपल में एक Matrix हमें सी गिवन है और इसमें हमें ऑपरेशन अप्लाई करना है R two changes to R two minus two R one, means दूसरी रो में से पहली रो के एलिमेंट में दो की गुणा करके घटाना है, ठीक है। तो इसमें पहली रो में एलिमेंट है वन टू और दूसरी रो में एलिमेंट है टू माइनस वन, ठीक है। तो पह दूसरी रो में से घटाना है, पहली रो के एलिमेंट में दो की गुणा करके घटाना है, ठीक है। तो दो में से घटा देंगे, पहली रो में ये एलिमेंट है एक, दो एकम दो, दो में से दो घटाया जीरो आ गया, ठीक है। अब इसमें जो पहली रो में दूसरा वाला एलिमेंट है दो, इसमें दो की गुणा करो, इसमें दो की गुणा करो, दो दूनी चार, और इसे घटा दो इसमें से माइनस एक में से, तो माइनस एक माइनस चार माइनस पाँच, ठीक है। जब एक्सरसाइज करेंगे तो ये ऑपरेशन कैसे अप्लाई करना है तो ये तुम्हें और अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो एक्सरसाइज में ऑपरेशन कैसे अप्लाई होंगे वहाँ पे अच्छे से समझ आ जाएंगे। Elementary ऑपरेशन को समझने के बाद, और ये टोटल कितने होते हैं Elementary ऑपरेशन, वैसे तो है तीन, पर तीन रो पे और तीन कॉलम पर अगर मान लें तो तीन और तीन छः मान सकते हैं, वैसे है तीन ऑपरेशन, ठीक है। तो इसे समझने के बाद डिस्कस कर लेते हैं एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी को जो कि हम यूज़ करेंगे गिवन Matrix का इन्वर्स निकालने के लिए। तो इसे ज़रा ध्यान से समझना। सपोज दो Matrix हैं ए और बी, दोनों का सेम ऑर्डर है और इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो Matrix एक्स के इक्वल है और एक्स का भी ऑर्डर वही है जो ए और बी का ऑर्डर है, ठीक है। तो अगर हम एलिमेंट्री रो ऑपरेशन अप्लाई करते हैं तो ये एलिमेंट्री रो ऑपरेशन हमें अप्लाई करना होगा एक्स पे और ए और बी का जो प्रोडक्ट है उसके पहले वाले Matrix पे, पहला वाला मीन्स ए पर। तो अगर हम ये एलिमेंट्री रो ऑपरेशन एक साथ दोनों पे अप्लाई करते हैं तो एक साथ का मतलब है कि जो रो ऑपरेशन हम एक्स में अप्लाई करेंगे वही ए पे भी अप्लाई करेंगे, तो समीकरण में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, इसी तरीके से एलिमेंट्री कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन के लिए है, एलिमेंट्री को कॉलम ऑपरेशन के लिए कि जो एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे एक्स में और ए बी के प्रोडक्ट जो होगा उसमें दूसरा वाला Matrix, दूसरा वाला मतलब बी, Matrix बी पे। ठीक है, तो एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन अगर हम एक्स और बी पे एक साथ अप्लाई करते हैं, एक साथ का मतलब है जो एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन हम एक्स में अप्लाई करेंगे वही जो दूसरा वाला Matrix होगा ए बी के प्रोडक्ट में बी, वही अगर हम बी पे अप्लाई करेंगे एक साथ तो समीकरण में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, एक्सरसाइज के सवाल करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। अब समझ लेते हैं कि कैसे हम ए इनवर्स निकाल सकते हैं प्रारंभिक रूपांतरण या प्रारंभिक संक्रिया के द्वारा बाय यूजिंग Elementary Transformation. तो दो तरीके से कर सकते हैं, या तो हम यूज़ करेंगे रो ट्रांसफॉर्मेशन या फिर कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन। अगर हम रो कर रहे हैं तो रो ही को ही अप्लाई करेंगे, ठीक है, ऐसे नहीं कि बीच में कॉलम वाला अप्लाई कर दिया। और अगर हम कॉलम वाला अप्लाई कर रहे हैं तो कॉलम वाला ही अप्लाई करते रहेंगे, ऐसे नहीं कि बीच में रो का अप्लाई कर दिया। तो एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके कैसे हम ए इनवर्स निकाल सकते हैं, तो इसके लिए जो Matrix ए हमें दिया रहेगा इसे लिखेंगे इस तरीके से, A is equal to I A, I A ही लिखना है, ठीक है। ठीक है, फिर इसमें एलिमेंट्री रो ऑपरेशन अप्लाई कर देंगे ए में भी और आई में भी। सेम जो ए में अप्लाई करेंगे उसी समय आई में भी अप्लाई करेंगे, ठीक है। और ये करना भूल जाते हैं अक्सर, तो ये याद रखना है कि जो ए में अप्लाई करेंगे वही आई में भी अप्लाई करेंगे सेम टाइम, ठीक है। और ये तब तक अप्लाई करते रहेंगे, बार अप्लाई करते रहना है और इसको बनाना, ए Matrix को बनाएंगे आई, ठीक है, इसे आई बनाएंगे और ये आई जो है वो बन जाएगा, कुछ Matrix बन जाएगा, सपोज ये बी बन जाता है, ठीक है, तो ये हमें इस तरीके से मिल जाएगा I is equal to B A. शुरुआत में मैंने तुम्हें व्युत्क्रमणीय आव्यूह जब बताया था तो अगर ए कोई स्क्वायर Matrix है और एक स्क्वायर Matrix बी का अस्तित्व इस प्रकार से है कि A B is equal to B A is equal to I, तो बी ए का इनवर्स होता है, तो उस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग बी ए का इनवर्स है, ठीक है। और कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ कैसे करेंगे, कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करने के लिए जो Matrix हमें गिवन होगा ए, उसे लिखेंगे इस तरीके से, A is equal to A I, ठीक है। रो में हमने लिखा था आई ए और यहाँ पे लिखेंगे ए आई, इसका ध्यान रखना है, आई बाद में आएगा। क्यों? क्योंकि जब इसमें हम कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन यूज़ करने करेंगे तो जो कॉलम ऑपरेशन हम ए में अप्लाई करेंगे वही ऑपरेशन हम दूसरे वाले में अप्लाई करते हैं, और इसलिए हमने आई को ए के बाद लिखा है। तो सेम वही कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे आई पे भी, ठीक है। तो same elementary column operation A में और आई में अप्लाई करने के बाद ए बन जाएगा आई और आई बन जाएगा बी, तो ये हो जाएगा I is equal to A B. और अभी मैंने इन्वर्टिबल मैट्रिसेस की डेफिनेशन से तुम्हें बताया कि A B is equal to B A is equal to I I है तो बी ए का इन्वर्स होता है, तो उस डेफिनेशन के according B is equal to A inverse, ठीक है। तो इस तरीके से हम Elementary ऑपरेशन का यूज़ करके ए इनवर्स ज्ञात कर सकते हैं। इन्वर्टिबल मैट्रिसेस और Elementary ऑपरेशन ऑन मैट्रिसेस और कैसे हम Elementary ऑपरेशन का यूज़ करके ए इनवर्स निकाल सकते हैं, ये तीनों बातें समझने के बाद शुरू करते हैं एक्सरसाइज 3.4। और अगर ये तीनों बातें अच्छे से समझ में आ गई है तो एक्सरसाइज 3.4 को समझने में कोई खास दिक्कत नहीं आएगी। करते हैं, पहला क्वेश्चन करते हैं। इसमें Matrix ए हमें गिवन है और हमें इसका ए इनवर्स निकालना है बाय यूजिंग Elementary Transformation, ठीक है। तो या तो हम रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे या फिर कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, ठीक है। अगर हम रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे तो हर स्टेप्स में रो ऑपरेशन ही अप्लाई होगा, और अगर हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे तो हर स्टेप में कॉलम ऑपरेशन ही अप्लाई करेंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान से नोट कर लेना। यहाँ पे हम रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो Matrix ए को लिख देंगे A is equal to I A. अगर हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते तो इस तरीके से लिखना होता A is equal to A I, ठीक है। इस बात पे ध्यान देना, नोट करने वाली बात है। इसमें आई बाद में आएगा, ठीक है। अगर हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, पर यहाँ पे हम रो ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं तो इस तरीके से लिखेंगे A is equal to I A, I पहले आएगा, ठीक है। तो उसका ध्यान रखना। Row operation, elementary row operation apply करके ए इनवर्स निकालने के लिए हमें रो ऑपरेशन इस तरीके से अप्लाई करना होगा कि ये जो Matrix ए है ये आइडेंटिटी Matrix बन जाए। मीन्स पहली रो में एलिमेंट होंगे वन जीरो और दूसरी एलिमेंट, दूसरी रो में एलिमेंट होंगे जीरो वन, ठीक है। तो हमें मीन्स इसे पहले वाले को वन बनाना है जो कि पहले से वन है, और फिर इसे जीरो बनाएंगे, ठीक है।
फिर दूसरी रो का दूसरे कॉलम का जो एलिमेंट है थ्री, इसको वन बनाएँगे और फिर इसे ज़ीरो बनाएँगे, ठीक है। दोबारा समझो, पहले इसे वन बनाते हैं, फिर इसको ज़ीरो, फिर इसे वन बनाते हैं और फिर इसे ज़ीरो बनाते हैं, ठीक है। यही प्रोसेस फॉलो करेंगे सभी, चाहे वो टू इंटू टू ऑर्डर का Matrix हो या फिर थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का Matrix हो। आइडेंटिटी Matrix बनाने का तरीका यही होगा, ठीक है। पहले वन, फिर उसके नीचे वाले को ज़ीरो ज़ीरो, अब आगे देखेंगे बाद में। तो अभी हमें इसको वन बनाना है और ये पहले से वन है तो ठीक है, तो ये तो वन है। अब हम इसको ज़ीरो बनाएंगे, टू को ज़ीरो बनाएंगे। तो टू को ज़ीरो बनाने के लिए अगर हम इस एक में दो की गुणा कर दें और फिर दो में से दो घटा दें तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ज़ीरो कैसे बनाएंगे, are to में चेंज करेंगे, सेकंड रो में चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे, सेकंड रो में से घटाएंगे पहली रो के एलिमेंट्स में दो की मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो इसमें दो की गुणा करी, दो एक कम दो, और फिर दो में से दो घटाया जीरो, ठीक है। फिर इसमें दो की गुणा करेंगे, दो एक कम दो माइनस दो, और तीन में से घटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो तीन और दो पाँच, ठीक है। सेम यही रो ऑपरेशन हम इसमें भी अप्लाई करेंगे आइडेंटिटी Matrix के साथ, और ये ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि आ, कई बार छूट जाता है, तो ये ध्यान देना कि जो रो ऑपरेशन हम लेफ्ट हैंड साइड में अप्लाई करेंगे वही रो ऑपरेशन हमें राइट हैंड साइड में आइडेंटिटी Matrix में भी अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो करते हैं यहाँ पे अप्लाई। इसमें दो की गुणा करनी है, दो एकम दो, और इसमें से घटाओ जीरो माइनस दो माइनस दो, फिर इसमें दो की गुणा करो, दो गुणा जीरो जीरो होता है, और एक में से जीरो किया एक, ठीक है। अब यहाँ पे ये एक बन चुका है और ये जीरो बन चुका है। अब इस एलिमेंट को एक बनाएंगे, ये पाँच है, पाँच को एक कैसे बनाएंगे, यहाँ पे जीरो है और ये पाँच है, तो इसे एक बनाने के लिए पाँच से भाग करेंगे, ठीक है, क्योंकि पाँच कम पाँच फिर ये एक बन जाएगा। तो इसे एक बनाने के लिए सेकंड रो में चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे, सेकंड रो के एलिमेंट्स को भाग करेंगे पाँच से, ठीक है। तो पहली रो में तो कोई चेंज नहीं होगा, और सेकंड रो के एलिमेंट को पाँच से भाग करना है, जीरो बटे पाँच जीरो होगा और पाँच बटे पाँच एक हो जाएगा। सेम वही रो ऑपरेशन हम इसके साथ अप्लाई करेंगे। पहली रो में कोई चेंज नहीं करना है, दूसरी रो में चेंज करेंगे, माइनस टू के में पाँच की भाग देंगे तो माइनस टू पॉइंट फाइव, और एक में पाँच की भाग देंगे तो एक बटे पाँच।
ठीक है, तो अब ये एक, ये ज़ीरो पहले बन चुका था, अब हम इसे एक बना चुके हैं। अब लास्ट स्टेप, अब इसे ज़ीरो बनाएंगे। ये माइनस वन है और ये वन है, तो बहुत ईजिली तुम्हें पता लग जाएगा कैसे ज़ीरो बनेगा। अगर हम माइनस वन और वन को ऐड कर ले तो ये ज़ीरो बन जाएगा, है ना। Minus one plus one zero होता है। तो इसे ज़ीरो बनाने के लिए, माइनस वन को ज़ीरो बनाने के लिए आर वन में चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे? आर वन को are to के साथ ऐड कर लो, मतलब फर्स्ट रो को, फर्स्ट रो के एलिमेंट्स को सेकंड रो के एलिमेंट्स के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट के साथ ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो वन प्लस जीरो वन और minus one plus one zero, ठीक है। सेम यही रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे इस Matrix में भी। One plus minus two upon five, तो यह जाएगा three upon five, zero plus one upon five, one upon five, ठीक है। तो अब ये आइडेंटिटी Matrix बन चुका है और ये Matrix बी है, सपोज ये वाला B into A is equal to I, तो it means B जो है वो ए इनवर्स है। It means ये वाला जो Matrix हमें मिला है ये वाला, ये ए इनवर्स है, ठीक है। Hence A inverse is equal to this matrix, इसे यहाँ लिख दो, ठीक है। ये आंसर आ गया। अगर समझ में ना आया हो तो पूछ लेना। टू इंटू टू ऑर्डर के Matrix का इन्वर्स निकालना सीखने के बाद अब हम सीखेंगे थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का Matrix का इन्वर्स निकालना, ठीक है। टू इंटू टू ऑर्डर के Matrix का इन्वर्स निकालना अपेक्षाकृत आसान है बजाय three into three order matrix के इन्वर्स निकालने का, ठीक है। तो इसे बहुत ध्यान से समझना और जब करोगे तो बहुत ध्यान से करना और शुरुआत में बहुत आराम से करना, क्योंकि इसमें गलती होने के बहुत चांसेस होते हैं थ्री इंटू थ्री ऑर्डर के Matrix का इन्वर्स निकालने में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करते हैं। इसमें हमें Matrix ए गिवन है और हमें इसका इन्वर्स निकालना है बाय यूजिंग Elementary Operation. कोई सा भी रो ऑपरेशन, कोई सा भी ऑपरेशन अप्लाई कर सकते हैं, या तो रो ऑपरेशन या फिर कॉलम ऑपरेशन। यहाँ पे हम रो ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं, इसलिए ए को लिखेंगे A is equal to I A. और जैसे कि मैं तुम्हें पहले बता चुका हूँ, अगर हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते तो इस तरीके से लिखते हैं A is equal to A I, उसमें आई बाद में आता, ठीक है। तो इसे रो ऑपरेशन अप्लाई कर, करके ए इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहले हमें रो ऑपरेशन इस तरीके से अप्लाई करना होगा कि जो Matrix ए है वो आइडेंटिटी Matrix बन जाए, ठीक है। हम इस तरीके से रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे कि Matrix ए आई बन जाए, आइडेंटिटी Matrix बन जाए। मीन्स पहली रो के एलिमेंट हो जाए one zero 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 one zero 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 one, ठीक है? तो ये तो ऑलरेडी वन है। अब इसको वन करने के बाद बाकी दो एलिमेंट्स को इन दो को ज़ीरो करेंगे, माइनस थ्री और टू को ज़ीरो करेंगे। तो माइनस थ्री को अगर हम इसमें तीन की गुणा कर दें और माइनस तीन के साथ जोड़ दें तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है? तो माइनस तीन को ज़ीरो कैसे करेंगे? दूसरी रो में चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे? दूसरी रो दूसरी रो के एलिमेंट्स में ऐड कर देंगे। पहली रो के एलिमेंट्स में थ्री की मल्टीप्लाई करके, ठीक है? तो इसे ज़ीरो करने के लिए इसमें तीन की गुणा करो, तीन कम तीन, माइनस तीन के साथ जोड़ेंगे तो ज़ीरो। इसमें तीन की गुणा करो, तीन तीन नौ, ज़ीरो के साथ जोड़ो ज़ीरो नौ। इसमें तीन की गुणा करेंगे, तीन दूनी छः, माइनस छः, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस ग्यारह, ठीक है? अब टू को ज़ीरो करना है, से एक साथ दो दो चेंजेस किए जा सकते हैं, ठीक है? तो साथ ही साथ हम इसको भी ज़ीरो कर लेते हैं, टू को भी ज़ीरो कर लेते हैं। इसे ज़ीरो करने के लिए अगर हम इसमें दो की मल्टीप्लाई कर दें, दो एक कम दो, और उसमें से घटा दें फिर तो दो माइनस दो ज़ीरो हो जाएगा। तो इसे ज़ीरो करने के लिए हमें चेंज करना होगा तीसरी रो में, ठीक है? और क्या चेंज करेंगे? तीसरी रो में से घटा देंगे। पहली रो के एलिमेंट्स में दो की मल्टीप्लाई करेंगे और तीसरी रो में से घटा देंगे, ठीक है? तो इसे ज़ीरो करते हैं, इसमें दो की गुणा करो, दो एक कम दो दो में से दो गया ज़ीरो। इसमें दो की गुणा करो, दो तीन छः, पाँच में से छः गया माइनस एक। इसमें भी दो की गुणा करो, दो दूनी चार माइनस चार, ज़ीरो में से चार घटाओ, माइनस माइनस प्लस आएगा, ये चार आ गया, ठीक है? तो सेम यही रो ऑपरेशन जो हमने ये और ये अप्लाई किया है, सेम यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे, दूसरी पंक्ति में और इसमें, ठीक है? और वो इस तरीके से आ जाएगा। इसे अपने आप करके देखना। तो ये तो वन ज़ीरो ज़ीरो हो गया। अब पहले इसे वन बनाओ, नौ को, इसे वन बनाने के बाद फिर बाकी दो को ज़ीरो बनाएँगे, ठीक है? तो नाइन को वन कैसे बना सकते हैं, सोचो ज़रा इसमें। तो मैं बताता हूँ इसमें ये कैसे वन बनेगा। अगर इसमें आठ की गुणा कर दें माइनस एक में, तो ये हो जाएगा माइनस आठ, और नौ के साथ इसे जोड़ दें तो नौ माइनस आठ एक। तो इसे एक बनाने के लिए, नौ को एक बनाने के लिए दूसरी रो में चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे? दूसरी रो के एलिमेंट्स में ऐड कर देंगे तीसरी रो के एलिमेंट्स में आठ की मल्टीप्लाई करके, ठीक है?
और वैसे तो इसे एक बनाने के बाद फिर बाकी दो को ज़ीरो बनाते हैं, ठीक है? लेकिन यहाँ पे हम अभी इसी समय तीन को भी साथ ही साथ ज़ीरो बना सकते हैं। इसको एक बनाने के साथ साथ इसको ज़ीरो बना सकते हैं तीन को। कैसे? अगर हम इसमें तीन की गुणा कर दें माइनस तो ये माइनस तीन हो जाएगा और फिर तीन के साथ ऐड कर दें तो ये हो जाएगा ज़ीरो। तो इसे ज़ीरो बनाने के लिए, क्योंकि पहली रो में ना तो पहली रो में चेंज करेंगे, ठीक है? R one changes to R one plus three R three. पहली रो के एलिमेंट्स में तीसरी रो के एलिमेंट्स का तीन का गुणज जोड़ देंगे, ठीक है? तो इसमें तीन की गुणा करो, तीन गुणा ज़ीरो, एक के साथ ज़ीरो ऐड करेंगे तो एक ही आएगा। इसमें तीन की गुणा तीन माइनस तीन प्लस तीन ज़ीरो हो जाएगा जो हम करना चाह रहे थे। इसी प्रकार से इसमें तीन की गुणा करो, तीन चौको बारह माइनस दो प्लस बारह दस। अच्छा हाँ अब इसको ज़ीरो भी तो करना है। तो R two changes to R two plus eight R three. इसमें आठ की गुणा करो, ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। इसमें आठ की गुणा करो, माइनस आठ, नौ में से आठ गया एक। इसमें आठ की गुणा करो, आठ चौको बत्तीस माइनस ग्यारह प्लस बत्तीस प्लस इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। सेम जो रो ऑपरेशन यहाँ पे अप्लाई किया गया, सेम यहाँ पे भी अप्लाई करना और वो इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो एक ज़ीरो ज़ीरो हो गया था, ये ज़ीरो एक हो चुका है। अब इसे भी ज़ीरो बनाना है और इसे ज़ीरो बनाना बहुत आसान है। माइनस वन को ज़ीरो बनाने के लिए अगर हम इसके साथ ऐड कर लें तो ये ज़ीरो हो जाएगा। तो इसको ज़ीरो बनाने के लिए हम आर थ्री में चेंज करेंगे और उसमें are to को जोड़ देंगे, ठीक है। तो अब रो अब ऑपरेशन अप्लाई करना है हमें R three changes to R three plus R two और जोड़ देना, तो ये फिर इस तरीके से आ जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। तो ये वन ज़ीरो ज़ीरो हो चुका है, ये ज़ीरो वन ज़ीरो हो चुका है। अब हम इसे ज़ीरो ज़ीरो वन बनाएंगे, तो it means पहले सबसे पहले इसे वन बनाएंगे, ठीक है। पहले इसे वन बनाओ, फिर बाद में इन दो को ज़ीरो बनाएंगे। ट्वेंटी फाइव को वन बनाने के लिए तीसरी रो के एलिमेंट्स में पच्चीस से डिवाइड कर दो, ठीक है, क्योंकि ये पच्चीस से कम पच्चीस जाएगा। तो R three changes to one upon twenty five into R three, ठीक है। तो ये वन बन गया। अब बाकी ये जो दो एलिमेंट्स हैं इन्हें ज़ीरो बनाना है, इसे एक बनने इसे एक बनाने के बाद, ठीक है। तो इसको ज़ीरो कैसे बनाएंगे?
दस को ज़ीरो बनाने के लिए इसमें दस की गुणा करेंगे, जो एक बन जाता है ना उस पर फोकस किया करो, तो उस पर दस की गुणा करेंगे, दस एकम दस और दस में से दस घटाएँगे तो ज़ीरो आ जाएगा। इसी प्रकार से इसको ज़ीरो बनाने के लिए, इक्कीस को ज़ीरो करने के लिए एक में इक्कीस की गुणा करेंगे और इक्कीस में से इक्कीस घटा देंगे, ठीक है। तो दस को ज़ीरो बनाने के लिए पहली रो में, पहली रो में चेंज करेंगे, R one changes to R one minus, इसमें दस की गुणा करेंगे टेन are three, ठीक है। और इक्कीस को ज़ीरो करने के लिए सेकेंड रो में चेंज करेंगे, R two changes to R two minus twenty one R three, इसमें इक्कीस की मल्टीप्लाई करके, ठीक है। और सेम वही रो ऑपरेशन यहाँ पे इसमें भी अप्लाई करना है, ठीक है। तो अब ये one zero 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 one zero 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 one बन चुका है, आइडेंटिटी Matrix बन चुका है, ठीक है। और आई आइडेंटिटी साथ जो रो ऑपरेशन हम यहाँ right hand side left hand side में अप्लाई करते हैं वही आई में भी अप्लाई करना होता है, और फिर हमें ये वाला Matrix मिल जाता है जो कि बी, इसे बी कह सकते हैं। और if B is equal to I then B is said to be inverse of A. It means ये वाला जो Matrix है, ये वाला, ये ए का इनवर्स है, ठीक है। तो ये हमें ए इनवर्स मिल गया ये वाला, ठीक है।